Hello friends, welcome back to SKH classes. Friends, यहाँ पे पटवार भर्ती को लेकर काफ़ी स्टूडेंट जो है काफ़ी टाइम से वेट भी कर रहे हैं, क्योंकि उनका मानना है कि ये भर्ती जो है सीईटी से बाहर होगी। सेकंड है, यहाँ पे आपकी एक नई भर्ती जो है वो दिखाई दे रही है नायब तहसीलदार की। तो इन भर्तियों को लेकर ये जो न्यूज़ वायरल हो रही है इसके अकॉर्डिंग अपने देख रहे हैं कि क्या ये बात सत्य है कि patwari bharti और नायब तहसीलदार की इतने पदों पे, यानी कि पटवारी की लगभग तीन हज़ार पदों पे और जो नायब तहसीलदार है उसकी दो सौ पच्चीस पदों पे आपकी वैकेंसी आने वाली है। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं आलोक राज जी जो है इन्होंने ट्वीट करके बताया था कि कुछ युवा पूछ रहे हैं कि हमने पटवार परीक्षा के लिए विज्ञप्ति क्यों नहीं निकाली। एक्चुअली हम संबंधित विभागों पर निर्भर है, हम अपने आप कोई भी भर्ती या परीक्षा का निर्णय नहीं लेते हैं। पटवार तो यहाँ पे पटवार अभ्यर्थना एक विभाग से प्राप्त नहीं हुई है, यानी टोटल तीन विभागों से ये आपकी जो है डिपार्टमेंट में वैकेंसी आती है। एवं एक विभाग के पटवार के लिए परीक्षा की स्कीम और पाठ्यक्रम प्राप्त नहीं हुआ है, इसलिए राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड पटवार भर्ती के लिए नोटिफिकेशन पब्लिश नहीं कर पाया है। यहाँ पे कुछ स्टूडेंट के मन में ये डाउट है कि पटवार की स्थिति को स्पष्ट करो, सीईटी के अंतर्गत है या नहीं, अगर है तो जल्द ही न्यू सीईटी का आयोजन किया जाए और साल भर से ऊपर समय हो गया है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि ये जो भर्ती है आपकी सीईटी से बाहर होगी, पटवार जो भर्ती है ये आपकी सीईटी से बाहर होगी। और सेकंड चीज़ ये भी कंफर्म हो चुकी है कि ये जो नोटिफिकेशन आपका तीन हज़ार पदों के लिए आया है, ये कंफर्म है कि आपकी इतने पदों पे वैकेंसी आने वाली है। तो यहाँ पे अपने बात करते हैं इसकी परीक्षा की जो स्कीम है और इसके पाठ्यक्रम के रिगार्डिंग की क्या इसकी परीक्षा की जो स्कीम है और पाठ्यक्रम अभी तक आ चुका है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि राज्य में दो सौ पच्चीस नायब तहसीलदारों और तीन हज़ार के समथिंग पटवारियों की भर्ती पिछले करीब एक साल से अटकी हुई है। सरकार इस पर अब निर्णय ले चुकी है। पिछले साल यह भर्ती विधानसभा चुनाव आचार संहिता के कारण अटक गई थी। पिछले साल किस लिए रुकी थी ये भर्ती? नायब तहसीलदारों की भर्ती के लिए राजस्व मंडल ने राजस्व विभाग को प्रस्ताव भेजा था। यहाँ से वित्तीय और प्रशासनिक स्वीकृति नहीं मिलने के कारण आरपीएससी को नहीं भेज सकी थी और दो हज़ार नौ सौ अठानवे पटवारियों की भर्ती प्रक्रिया भी आगे नहीं बढ़ रही है। राजस्व मंडल ने अगस्त दो हज़ार तेईस में इसके लिए अभ्यर्थना जो है भेजी थी। अक्टूबर में चुनाव आचार संहिता के मामला आगे नहीं बढ़ा और इस साल जनवरी में वित्त विभाग ने भर्ती के कारण आने वाली वित्तीय भार की गणना भी करवाई। अब देखो यहाँ पे अब राजस्व मंडल उप निबंधक ने संयुक्त सचिव राजस्व को वित्तीय और प्रशासनिक स्वीकृति जारी किए जाने के लिए रिमाइंडर भेजा है। स्वीकृति मिलने के बाद भर्ती परीक्षाओं का वार्षिक कैलेंडर जारी करवाने के लिए राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड को निर्धारित प्रारूप में भेजा जाएगा।
तो यहाँ पे क्या है, राज्य में वर्ष 2019-20 में 5448 पदों पे, यानी पिछली जो भर्ती हुई थी आपकी इतने पदों पे थी जो 2019 में आई थी और इसकी ज्वाइनिंग जो है 2000 के 21 के लगभग मिली थी, क्योंकि वो पूरी प्रोसेस थी 2019 वाली, उसके बीच में कोरोना काल आ चुका था, इसकी वजह से ये वैकेंसी आपकी जो एडवर्टाइजमेंट आया था उसके बाद में काफ़ी डिले हो चुका था, ठीक है। लेकिन इस बार आप मानकर चलो आपकी जो वैकेंसी आएगी उसके साथ साथ में आपका कैलेंडर भी जारी कर दिया जाएगा और ज़्यादा गैप नहीं दिया जाएगा, इसलिए आपको इस वैकेंसी के लिए अभी से अपनी तैयारी जो है शुरू कर देनी है। सेकंड चीज़, ये जो भर्ती है आपकी सीईटी से बाहर होगी, सीईटी से बाहर होगी, इसलिए आपको इस वैकेंसी के लिए जी जान से तैयारी करनी है। जितने भी डाउट है इस वैकेंसी को लेकर वो सारे क्लियर हो जाएंगे। सेकंड चीज़, आपको यहाँ पे अगर अपने सिलेबस और इसके पैटर्न के बारे में देखें तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं 2019 का जो विस्तृत विज्ञापन है वो मैंने यहाँ पे लिया है। लगभग आपकी पिछली जो भर्ती थी उसके अंदर जो टोटल पद थे लगभग यहाँ पे अगर अपने देखें टोटल पद लगभग 5000 समथिंग आपके पद थे, लगभग मतलब इसके करीब पोस्ट थी। इस बार ये वैकेंसी आपके 3000 पदों पे बताई जा रही है। तो पहले सबसे पहले आप इसकी योग्यता जो है वो देख लीजिए, शैक्षणिक योग्यता और पात्रता क्या रखी गई थी पिछली बार, सेम पात्रता और शैक्षणिक योग्यता इस बार रखी जाएगी। आवेदक विधि द्वारा स्थापित विवि से स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण या इसके समकक्ष अन्य परीक्षा उत्तीर्ण जिसे सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त की गई हो, यानी कि आपके पास क्या होनी चाहिए, ग्रेजुएशन होनी चाहिए। फर्स्ट चीज़ तो ये आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए। अब ग्रेजुएशन आपकी बीटेक हो सकती है, मतलब कोई से भी फील्ड में हो सकती है, आपकी बीएड हो सकती है या फिर कोई भी, अगर अपनी बात करें बीसीए हो सकती है, बीएससी हो सकती है, यानी कि ग्रेजुएशन आपके पास में होनी चाहिए। सेकंड यहाँ पे देखो इन्होंने कहा है कि आपके पास ओ लेवल का सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए, जो किस में होना चाहिए आपके पास कंप्यूटर सब्जेक्ट के अंदर, सब्जेक्ट के अंदर, यानी कि आपके पास कोपा का कोर्स हो सकता है या कंप्यूटर एप्लीकेशन के अंदर कोई डिप्लोमा या फिर थ्री ईयर डिग्री हो सकती है। थ्री ईयर की कंप्यूटर साइंस में इंजीनियरिंग जो डिप्लोमा कोर्स होता है वो हो सकता है, इंजीनियरिंग हो सकती है जो डिप्लोमा के अंदर होती है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे R S C I T का जो मेन कोर्स सभी स्टूडेंट लगभग कंप्यूटर के लिए करते हैं वो हो है तो बहुत ही बेस्ट है आपके पास में। अदरवाइज आपके पास में यहाँ पे इन्होंने ऑप्शंस बता रखा है कि उच्च माध्यमिक जो परीक्षा है उसमें एक विषय में कंप्यूटर साइंस आपके पास होनी चाहिए, है ना, या फिर इसके इक्विवेलेंट कोई भी आपके पास कंप्यूटर साइंस की योग्यता होनी चाहिए, या तो आपके पास R R S C I T का कोर्स होना चाहिए। ये नहीं है ना तो उनके लिए अपॉर्चुनिटी ये है कि उनके पास या तो ट्वेल्थ के अंदर बारहवीं में एक सब्जेक्ट जो है कंप्यूटर एप्लीकेशंस का होना चाहिए, या फिर इसके इक्विवेलेंट कोई भी कोर्स आपके पास हो सकता है, या फिर थ्री ईयर का जो डिप्लोमा होता है जो स्पेशल कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट के अंदर किया जाता है वो हो सकता है आपके पास में कोर्स। कोपा का हो सकता है, कोपा कंप्यूटर साइंस के अंदर होता है, आईटीआई होती है जो दो साल की होती है। तो इस प्रकार से आपके पास ओ लेवल का जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए कंप्यूटर साइंस के अंदर, प्लस में आपके पास क्या होनी चाहिए, ग्रेजुएशन होनी चाहिए जो किसी भी फील्ड में हो सकती है। तो ये जो स्टूडेंट है इस भर्ती का फॉर्म फिल कर सकती हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे जो पिछली 2019 की जो परीक्षा थी patwari bharti, उसके अंदर जो स्कीम और पाठ्यक्रम इस प्रकार से था, तो आपको इसके अकॉर्डिंग ही इस बार तैयारी करनी है, क्योंकि आपके सिलेबस के पैटर्न में ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहने वाला है। क्योंकि इसमें क्या चेंज होगा, राजस्थान जीके में क्या चेंज होगा, तो यानी कि यहाँ पे आपको ये चीज़ें इंग्लिश और हिंदी जो है ये आपको ग्रामर होती है, तो इसको आपको अच्छे से अभी से शुरू कर देनी है। रीजनिंग और मैथमेटिक्स जो है वो आपको अभी से शुरू कर देनी है। और बेसिक कंप्यूटर, बेसिक कंप्यूटर जो है इन्होंने बता रखा है कि इतने मार्क्स का आ रहा है, तो आपको इसके अकॉर्डिंग यानी ये टॉपिक आपको तैयार करनी है, ठीक है। तो ये आपका पटवारी परीक्षा में सिलेबस रहने वाला है, इसके अकॉर्डिंग आपको अभी से तैयारी शुरू कर देनी है, ताकि जब आपका नोटिफिकेशन आता है तब अगर आप तैयारी शुरू करते हैं तो आप उन स्टूडेंट से पीछे हो जाएंगे जिन्होंने एक साल से इसकी तैयारी जो है शुरू कर रखी थी, या फिर वो अदर वैकेंसी की तैयारी कर रहे थे और सेम सिलेबस इसके अंदर आ रहा है, ठीक है। तो आपको वेट नहीं करना है नोटिफिकेशंस का। अगर आपका टारगेट है कि हमें इस भर्ती के अंदर जाना है तो आपको अभी से इस भर्ती के लिए इस प्रकार से तैयारी शुरू करनी है। यानी कि इसके पैटर्न में कितना चेंज हो सकता है, आपके टोटल मार्क्स में चेंज हो सकता है, यानी कि इनका जो रेशियो है प्रश्न पूछने का वो आगे पीछे हो सकता है, क्वेश्चंस की संख्या कम हो सकती है, लेकिन सिलेबस आपका सेम यही रहने वाला है। इसमें सिलेबस में आप देख सकते हैं आपको जो तैयार करना है वो क्या करना है। आपको देखो राजस्थान की पूरी जियोग्राफी, राजस्थान की हिस्ट्री, राजस्थान का पूरा कल्चर, राजस्थान के जो पॉलिटिक्स से संबंधित क्वेश्चंस है अच्छे से तैयार करने हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी सब्जेक्ट जो है जिसकी ग्रामर है वो आपको अच्छे से पूरी इंग्लिश की और पूरी हिंदी की ग्रामर आपको अच्छे से तैयार करनी है, पूरी रीजनिंग आपको अच्छे से तैयार करनी है और मैथमेटिक्स के अच्छे जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं पिछली बार के वो आपको तैयार कर लेने हैं कि किस। तो यहाँ पे अगर अपने बेसिक कंप्यूटर की बात करें तो यहाँ पे आपसे कंप्यूटर का इंट्रोडक्शंस, इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस कौन से है, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर कौन से है, इस प्रकार के क्वेश्चंस है ना, सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर क्या है, इस प्रकार से अगर अपने देखें तो ये सारी चीज़ें जो है आपके एग्जाम में पूछी गई थी। अब देखो यहाँ पे जो इसका ब्रीफ अगर अपने सिलेबस देखें तो यहाँ पे इन्होंने बताया कि जनरल साइंस जो है, जनरल साइंस के अंदर आप मानकर चलो कि जो साइंस के अंदर मानव शरीर से संबंधित, उसके आहार और पोषण से संबंधित, स्वास्थ्य से संबंधित, तो ये जो साइंस है जिसके अंदर आपसे कोई भी जैसे विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, उस रोग का ट्रीटमेंट क्या है, प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है, कौन से मतलब जैसे विटामिन ई किस में पाया जाता है, तो इस प्रकार के जो क्वेश्चन है आपको देखने को मिलेंगे। तो आपको इसको जो नाइन्थ और टेंथ की बुक है उसमें ये टॉपिक मिल जाएंगे, वहाँ से आप अच्छे से इसको कवर कर सकते हो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो भारत का कुछ पोर्शन इन्होंने ऐड किया था, भारत का पोर्शन ऐड किया था जिसमें आपका प्राचीन और मध्यकालीन भारत के इतिहास की प्रमुख विशेषताएं, महत्वपूर्ण ऐतिहासिक जो है शताब्दी घटनाएं और भारत का संविधान, राजनीतिक व्यवस्था, शासन प्रणाली, संवैधानिक विकास, भारत की भौतिक विशेषताएं, पर्यावरण और राजनीतिक परिवर्तन से संबंधित और राष्ट्रीय घटनाएं। लेकिन मैं आपको ये कहूँ, आप देख सकते हैं इसके अंदर जो वेटेज है ना वो राजस्थान का ज़्यादा है। राजस्थान के इतने टॉपिक में आपको 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसके अंदर साइंस को मिला के, करंट अफेयर को मिला के और यहाँ पे राजस्थान की साइंस वगैरह इनको मिला के आपसे जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ना, 38 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आपको इस कोडिंग तैयारी जो है करनी है। सेकंड यहाँ पे देखो जनरल इंग्लिश और जो जनरल हिंदी है इसका वेटेज है 22 क्वेश्चंस, है ना, तो लगभग वेटेज यही रहने वाला है। और 15 क्वेश्चन आपके रीजनिंग के है, 15 क्वेश्चंस जो है यहाँ पे, सॉरी 45 क्वेश्चंस, 45 क्वेश्चंस जो है आपके किसके हैं, मेंटल एबिलिटी के और रीजनिंग के है। तो यहाँ पे 90 मार्क्स का जो आपका मैथमेटिक्स रहने वाला है, यानी मैथमेटिक्स प्लस रीजनिंग, यानी कि मानकर चलो 45 में से अगर 25 क्वेश्चन रीजनिंग के आते हैं तो 20 क्वेश्चन आपके मैथ के हैं। तो ये क्वेश्चन कितना आपका पोर्शन है, स्कोरिंग है, तो इसको आपको अभी से शुरू कर देना है, ठीक है। अब नेक्स्ट है जो कंप्यूटर साइंस के 15 क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन पूछे जाएंगे कंप्यूटर साइंस में, तो ये पोर्शन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहता है क्योंकि इसमें नॉर्मल क्वेश्चंस रहेंगे और आप इस क्वेश्चन पैटर्न को तैयार कर सकते हैं। 15 क्वेश्चन कम नहीं होते, सिर्फ ओनली कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट के पूछे जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो राजस्थान की अगर अपनी हिस्ट्री, जियोग्राफी, कल्चर इनके बारे में बात करें तो राजस्थान के इतिहास की संपूर्ण जो ऐतिहासिक घटनाएं हैं वो आपको करनी है। राजस्थान का प्रशासनिक ढांचा जिसमें राज्यपाल, राज्य विधानसभा, उच्च न्यायालय, राजस्थान के लोक सेवा आयोग, जिला प्रशासन, मानवाधिकार आयोग, राज्य निर्वाचन आयोग, लोकायुक्त, राज्य सूचना आयोग, ये इस प्रकार के सामाजिक और सांस्कृतिक मुद्दे, स्वतंत्रता आंदोलन, जन जागरण, राजनीतिक एकीकरण, राजस्थान की लोक कलाएं, चित्रकलाएं, हस्तशिल्प, स्थापत्य, मेले त्यौहार, लोक संगीत, लोक नृत्य और इसके बाद भी राजस्थान की धार्मिक जो आंदोलन है, संत, लोक, लोक देवता और प्रमुख राजस्थान के जो पर्यटन स्थल या व्यक्तिगत है उनके बारे में, ठीक है। अब जनरल इंग्लिश और हिंदी की बात करते हैं तो हिंदी की पूरी ग्रामर है, देखो संधि, संधि विच्छेद, ठीक है, उपसर्ग प्रत्यय, और यहाँ पे आपसे अलग करके भी पूछे जा सकते हैं। समासिक पद की रचना और विग्रह करना, समास का विग्रह और पद की रचना, शब्द युग्म, और यहाँ पे पर्यायवाची, विलोम शब्द, शब्द शुद्धि, अशुद्ध शब्दों की शुद्ध करना, इस प्रकार से वाक्य शुद्धि से संबंधित, वाक्यांश के लिए उपयुक्त जो है शब्द क्या है उस प्रकार से। और एक क्वेश्चन आपका, एक या दो क्वेश्चन आपके इंग्लिश शब्द देके उनकी हिंदी जो पारिभाषिक शब्दावली है वो पूछी जाती है, मुहावरे और लोकोक्ति। अगर अपनी बात करें जनरल इंग्लिश की तो यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन पैसेज से संबंधित हो रहता है, ठीक है। पैसेज के अंदर पैसेज देके आपसे 3-4 क्वेश्चन उसी पैसेज में से पूछ लिए जाते हैं। सेकंड है आपसे कॉमन एरर के करेक्ट यूजेज और एंटोनियम सिनोनियम से और ईडियम फ्रेजेस से, ये टॉपिक आपको इंग्लिश में तैयार करनी है। अब देखो मेंटल एबिलिटी से संबंधित अपने देखिए तो यहाँ पे, अ, मेकिंग सीरीज से संबंधित, फिगर मैट्रिक्स, क्लासिफिकेशंस, और अल्फ़ाबेट टेस्ट जो होती है, पैसेज और conclusion, blood relations, coding decoding, direction test, sitting arrangement का इनपुट आउटपुट जो क्वेश्चंस होते हैं, numbers ranking, time square, making judgement, logical arrangement of words, inserting and missing character number, mathematicals operation. Mathematicals के अंदर आप देख सकते हैं, मैथ के अंदर एवरेज और ratio, area, volume, percentage, simple और कंपाउंड यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज और सरल ब्याज, है ना। और यहाँ पे अगर अपनी बात करें एरिया और वॉल्यूम की, परसेंटेज का आप मतलब समझ के प्रतिशत, ठीक है। तो इस प्रकार से एवरेज में औसत और रेशियो, तो यहाँ पे आप हिंदी इन सब की समझ सकते हो, ठीक है। और मैथ में प्रॉफिट लॉस, तो ये टॉपिक आपको तैयार करनी है किसमें, मैथमेटिक्स में। और बाकी रहता है यहाँ पे कंप्यूटर, तो यहाँ पे कंप्यूटर का जो बेसिक करेक्टरिस्टिक क्या है, RAM, ROM, file system, input devices, computer के जो सॉफ्टवेयर हार्डवेयर है उनके बीच में रिलेशंस, बाकी एम एस वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट, ये टॉपिक से क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देखो इनमें से तो आपको क्या तैयार करना है, अभी आपको जो है राजस्थान अध्ययन पूरा अभी शुरू कर देना है, ठीक है। राजस्थान अध्ययन और उसके साथ में इंग्लिश और हिंदी जो ग्रामर है, प्लस में कंप्यूटर साइंस जो सब्जेक्ट है, इसके जो क्वेश्चन दस या पंद्रह पूछे जाते हैं, ये टॉपिक आप अभी तैयार करना शुरू कर दियो। बाकी करंट अफेयर जो है आपका एग्जाम होगा उससे एक, अ, मतलब साल पीछे का करंट अफेयर आप पढ़ लेना जब आपका एग्जाम होगा, ठीक है। करंट अफेयर पे फोकस ना करके इन टॉपिक पे ज़्यादा आप फोकस करें। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना ताकि उनको भी इस वीडियो के बारे में पता चले। और सेकंड चीज़ फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो भी स्टूडेंट पटवार भर्ती के लिए तैयारी कर रही हैं तो वो स्टूडेंट अभी से अपनी तैयारी शुरू कर दे, अभी से अपनी तैयारी शुरू कर दे, किसी चीज़ के लिए वेट ना करें, क्योंकि सिलेबस आपका कितना चेंज हो जाएगा, सिलेबस में कितना चेंज हो सकता है, कुछ ज़्यादा चेंज नहीं रहने वाला। तो आपको इसके अकॉर्डिंग जो है वो तैयारी करनी है, क्योंकि सिलेबस में अगर एक दो टॉपिक हटा भी दिए जाते हैं तो आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला है, ठीक है, कोई नुकसान नहीं होने वाला है। अगर आप इस वैकेंसी के साथ में पैरेलल में कोई और वैकेंसी की भी तैयारी कर रहे हैं तो हो सकता है वहाँ पे वो टॉपिक काम आ जाए, हो सकता है आपका लॉजिक जो है एग्जाम टाइम में वही क्वेश्चंस जो है आप अदर तरीके से कर सकते हैं, है ना। तो आपको यहाँ पे क्वेश्चंस करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि अगर आपने रीजनिंग, रीजनिंग की है या फिर अगर आपने देखते हैं कि मैथमेटिक्स की है, अगर आपने परसेंटेज किया है तो आप प्रॉफिट लॉस कर सकते हैं। अगर आपका परसेंटेज टॉपिक हटा देते हैं मान लो, तो आपके प्रॉफिट लॉस में परसेंटेज आएगा तो वहाँ ये चीज़ काम आ जाएगी, इसलिए आपको ये टॉपिक कंप्लीट करनी है, ठीक है। और राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान की हिस्ट्री, जियोग्राफी, इसमें क्या चेंज होगा, इसके ये जो टॉपिक है फिक्स है, ये टॉपिक आपसे पूछे जाएंगे, इसको अच्छे से आपको तैयार करना है, ठीक है।